बरसाथ का मौसम गार्टनिंग के सुरुवात के लिए बहुत ही अच्छा मौसम होता है इस मौसम में आप जो भी पौधे पचेस करके लेके आएंगे वो बहुत ही असानी से लग जाता है क्योंकि बारिस के पानी से कोई भी पौधा हो जितने भी पौधे हम लगाते हैं उसमें माक्सिमम पौधे की ग्रोथ जो है बहुत अच्छी होने लगती है तो बारिस का मौसम गार्डनिंग के सुरुआत करने के लिए सबसे अच्छा मौसम है तो इस टाइम आप अगर गार्डनिंग सुरु करना चाहरे हैं गार्डनिंग में नई पौधे लाना चाहरे हैं तो आप ला सकते हैं जो कि सबसे बेस्ट है लेकिन गार्डनिंग शुरुआत करते वक जब हम नरसरी से पौधे लाने जाते हैं तो बहुत सारे पौधे हमें दिखते हैं कुछ महंगे होते हैं, कुछ सस्ते होते हैं, कुछ डेलिकेट होते हैं, कुछ दिखने में काफ़ी ज़दा खुबसूरत होते हैं तो हमें किस तरीके के पौधे starting period में लेने चाहिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ वही शेयर करने वाली हूँ है Hello friends, welcome back to my channel, कैसे हैं आप सब आई होग आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे Friends, gardening करने के लिए तो हमारे पास बहुत सारे पौधे होते हैं जो कि हम ला सकते हैं और लगा सकते हैं लेकिन जब तक अच्छी तरीके से experience नहीं हो जाता तो हमें dedicated पौधे नहीं लेने चाहिए तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे कुछ हाड़ी पौधे शेयर करूँगी जो कि starting period में आप अपने गार्डन में ला सकते हैं लगा सकते हैं इन में से Friends, सबसे पहले जो पौधा आता है वो है Friends, माक्सिकन पिटुनिया बहुत ही हाड़ी होता है, easy to grow, छोटे हाइट के लिए बहुत अच्छा है, इस पेस कम है तो इस पौधे को आप लगा सकते हैं बसाथ के दिनों में बहुत असानी से लग जाता है, इसकी cutting लगती है, इसमें seeds बनते, seeds भी लगते हैं और Friends, इसमें बहुत अच्छे फूल आप ले सकते हैं, अगला जो पौधा है Friends, वो है देसी सदा बहार, वसे आप hybrid ले सकते हैं, लेकिन बारिस के दिनों में ना ले बारिस के दिनों में hybrid वाले जो होते हैं, उसमें fungus बहुत जल्दी लग जाता है, जो देसी वाला सदा बहार है, इसे आप ले सकते हैं, जिसमें कुछ इस तरीके से भर भर के आपको फूल मिल जाएगा, जिससे कि आप अपने garden को काफी जादा खुबसूरत बना सकते हैं, य पूरे दिन की धूप में रहने वाला पौधा है, कटिंग से बहुत असानी से लग जाता है, तो इस पौधे को आप लगा सकते हैं, जिससे कि आप अपने garden में पूरे साल खुबसूरती के साथ फूल भी ले सकें, इसके बाद अगला जो पौधा है फेंस वह है चंपा का, और भी काफी सारे कलर वेराइटी में भी चंपा के पौधे आपको मिल जाएंगे, तो आप चंपा के पौधे को लगा सकते हैं, जो कि काफी अच्छा और हाड़ी पौधा है, जो कि बहुत असानी से चल जाता है, कटिंग से पौधा बहुत असानी से लग जाता है, और एक टाइम के बाद आप इसे बहुत सारा बना भी सकते ही और बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत लगता है इसे आप हैंगिंग बास्केट और पॉट दोनों जगह लगा सकते हैं अगला जो हाड़ी पॉधा आता है वो है फ्रेंस रियो रियो भी कुछ ऐसा ही पॉधा है जो की जड़ों से फैलता है और एक टाइम के बाद आप बहुत सारा बना सकते हैं तो रियो के पॉधा को भी आप स्टार्टिंग गार्णिंग पिरियर्ट में लगा सकते हैं और इस पॉधे को फ्रेंस हलकी फुल की धूप में रखेंगे तो बहुत अच्छा से ग्रो होता है नेक्स जो पौधा आप लगा सकते हैं वो है फ्रेंस थूजा का पौधा ये भी काफी हाड़ी होता है पूरे साल हडा भडा बना रहता है खुबसूरती देता है इस पौधा में बस ओवर वाटरिंग नहीं करनी है अगर पानी हमेशा मिटी में रुका रहा ठेरा रहा तो ये पौधा खड़ाब होने लगता है तो बस इतना ही ध्यान रखना है और ये पौधा फ्रेंस बहुत हाड़ी होता है असानी से चल जाता है पूरे दिन की धूप में रखे बहुत अच्छा से ग्रो होता है निघ्जी जूस बहुत ही इसी टु ग्रो प्लांट है वह फ्रेंस क पॉलियस के पॉदे फ्रेंज बहुत आसानी से चल जाते हैं, बहुत अजेज़ी आसानी से इसकी कटिंग भी लग जाती है, और एक से आप बहुत सारा पॉधा भी बना सकते हैं. बारिस के दिनों में इसके ग्रोध भी बहुत अच्छी होती है कलर भी काफी वायवेंट हो जाते हैं गार्डन में कलर आड़ करने के लिए पौदा बहुत अच्छा है कम्प्ली शेड में इस पौदे को ना रखें अगर आप बालकनी में पौदे लगा रहे हैं तो पूरे दिन की अच्छी ब्राइट लाइट और धोरी बहुत दूप आजाए ऐसी जगह आप इसे रखें बहुत अच्छे से कलर भी आता है पौदा भी बहुत अच्छे से चलता है अगला जो पौदा है वो है फ्रेंस जेड प्लांट गार्णिंग के सुरुआ आती स्टार्टिंग पीरियड में फ्रेंस आप जेड प्लांट को लगा सकते हैं यह बहुत हाड़ी है आसानी से मरता नहीं है बस ध्यान इतना रखना है कि इसमें ओवर वाटरिंग नहीं कर है वो है फ्रेंस पानी और्थ का पानी और्थ के पौदे भी काफी खुबसूरत और हाड़ी पौदे होते हैं यह एक एक प्लांट है पानी में ही ग्रो किया जाता है या फिर बिना छेद वाले गंबले में आप इसे ग्रो करिए बहुत अच्छे से चलता है और इसके गोल- मासुखें ऐसे देखते रहना है और इसमें जदाह से पानी में आप इस पौदे को कर सकते हैं हाडी पौदे में आप लगा सकते हैं बहुत-छा पयूदा है जिसे की आसानी से ग्रो किया जा सकता है हाइबिट वाले जो होते हैं वो धोड़ें नहीं से प्रै कोई की जवरत देखवाल की जौरत नहीं पड़ती है ये पौधा फ्रेंस हैवी फीडर होता है इसलिए टाइम टाइम पे आपको इसमें खाद देना है इतना ही आपको देखना पड़ेगा इसके अलावा ये पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करता है और अच्छी खासी फ्लावरिं जिसे बहुत सारे फूल आप अपने गार्डन में ले सकें ये पौधा हमेशा फूलों से भड़ा हुआ रहता है बहुत हैवी मात्रा में फ्लावरिंग करता है और उन्टे छोड़के इसमें पूरे साल फ्लावरिंग होती रहती है तो इस पौधे को जरूर ही क्रो करिए ज तो इस पौधे को लगाए ये पौधा सीर से कटिंग से दोनों तरीके से लग जाता है गर्मियों के मौसम में पीला कलर का और ओरंच कलर का इदो कलर का मिलता है विंटर सीजन में आपको कौसमस में कौफी सरे कलर मिल जाएंगे तो बहुत ही अच्छा और हाड़ी पौधा तो आपको 모든 जाए inner-series को जाता है और इस पौदे को लगाता है और इस पौदे को जाहता है और इस पौदे को फिस्टेम्न आज मैंने काफी आरे पौदे बहुत सारे पौदे हैं जैसे कि इस टाइम आप पाडिजात के पौदे को जरूर पचिस करिए जिसे कि आनेवाले समय में आपको अच्छे फूल मिल सकें क्योंकि अब सिजन आएगा पारिजात के फूलोव का ही तो आप इस पौदे को ले सकते हैं तो फिनसा बहुत सारे पौदे ऐसे हैं जो कि स्टार्टिंग गार्णिंग पिरियड में हम लगा सकते हैं कि बहुत ज्यादा हाड़ी होता है जिसे लगा के हम इस बात का अफसोस नहीं करेंगे कि हमारे पैसे वेस्ट हो गए तो आप भी इस तरीके से लगा सकते हैं जब भी स्टार्टिंग करें गार्णिंग की तो स्टार्टिंग सस्ते पौदे से ही करें और ऐसे पौधे से करें जो कि हमारे जो environment है जिस area में हम रहे रहे हैं इस area में जो environment है उसे बहुत अच्छे से वह set हो सके और उस environment में अच्छी flowering कर सके तो इस बात का ध्यान जरूर रखें ऐसे नहीं कि हम गर्मी वाले एरिया में रहे रहे हैं और हम winter वाले पौधे लगा ल लेना है आपको सस्ता लेना है मेंगा नहीं लेना है तो फैंस यह थी एक चोटी से जानकारी अगर आप gardening के सुरुआत कर रहे हैं तो आपको कौन से पौधे लेने चाहिए और भी बहुत सारे पौधे हैं फिर किसी वीडियो में मैं share करूंगी और साथ में आगे किसी वीड को सब्सक्राइब नहीं किये फैंस देन प्लीज प्लीज इसे सब्सक्राइब भी करें साथ में बैल बटन भी दवाएं जिसे कि आगे मैं जो भी वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे तो फैंस मिलते हैं अगले किसी वीडियो में न